दोस्तो IPL 2022 सुरू होने से पहले हार्दिक पांडे ने मुंबाइ इंडेस टीम के कपतान रोही सर्मा को दी चेताउनी तो क्या है खबर की पूरी जानकारी और क्या कुछ कहा है रोही सर्मा को हार्दिक पांडिया ने सब कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगराप भी रोहि सर्मा और हार्दिक पांडिया को वेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर लेए तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं दोस्तो आईपियल 2022 को सुरू होने में मातरब 6 दिनों से भी कमकास समय रह गया है पहला मुकाबला 26 मार्च को चैननाई और केके आर के बीच भारती समय अंसर रातरी साढ़े साथ बज़े से मुंबाई के ब्रेबरन्स क्रिक्रेट स्टेडियम में खेला जाएगा और इसी से आईपियल 2022 की सुरूआत हो जाएगी आपको बता दे आईपियल सुरू होने से पहले सभी टीमें अपनी तयारियों को पूरा कर रही ऐसे में मुंबाई इसके लवा कोल का ता इसके लवा चेन नहीं और दिली जैसी सभी टीमें अपनी तयारियों को पूरा कर रही ऐसे में हार्दिक पांडिया की अगवाई वैले गुजरा टाइटन्स की टीम ने भी पूरी तरीके से तयारियां कर ली है आईपियल सुरू होने से पहले प्रैक्टिस मैच की जरिये हार्दिक पांडिया ने रोही सर्मा को बहुत ही बड़ी चेता होने दे दी हैं आपको बतादे मुंबै इंडियंस डिम का पहला मुकाबला दिली कैप्रल से खिला जाएगा यह मुकाबला 27 तारीक को खिला जाएगा इस दिन डबल हेंडर मुकाबले होने वाले हैं और यह हम जो मुंबई का मुकाबला है यह मुकाबला 27 तारी को भारते सन्यांसार दो भार तीन बैस के 30 मिट से शुरू होगा। आपको बता दे आईपेल 2022 में मुंबई और गुजरा टाइटन्स का सिर्फ एक ही मुकाबला खेला जाएगा क्योंकि यह दो नोटी में हालागला गुरूप में है इसके लगा अगर से फाइनल के रिए पहुंचती है तो दूसरा मुकाबला हो सकता है लेकिन दोस्तों इस मु कमेंट बॉक्स में जरूर देगा तो दोस्तों वीडियों फिलार इतनी मिलते हैं कई